कि नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में आप पैनल का ये पार्ट टू देखेंगे क्योंकि पार्ट वन आप लोग ने देखा और डेढ़ाक लोगों ने कविक करें फिर देखें तो इसके आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने बहुत मन से उसे देखा और कमेंट भी की तो इसी के बारे में मैं आज आपको बताएंगे पैनल के बारे में कि देखे सबसे पहले आपको अगर T-CON यारi SCLAIR PCB जो भी आप उसे कहें यानि पैनल के बाद तो आप उसको समझने से पहले उसके बेसिक को समझना जरूरी है क्योंकि आप उसमें अगर मालीजे इसके पैनल इस टेक्चर को आप नहीं जानेगे तो आपको क्या है कि जब उसमें आप जाएंगे टीकॉन में या सोर्स पीसीबी में तो आप वहां पे जो भी आई सी फंक्सन कर रही है या जो भी बोल्टे वह से आउट हो रहे हैं वह कहां पे जा रहे हैं किस लिए जा रहे हैं क्योंकि प्रॉब्लम जब हमारा होता है तो यह क्लेर करना पड़ता है कि हमारा प्रॉब्लम यानि फाल्ट कहां से है क्योंकि जब यह यह क्लेर हो जाता है कि ग्लास एरिया का फाल्ट है या टीकॉन का है क्योंकि कोई भी अगर वहाँ प्रव्लम होता है पैनल में तो देखी तुरंदÚ प्रोटक्शन में चला जाता है अब प्रोटक्शन जाने के पहले को वहां के कंपोजनट भी फाल्ट हो सकते हैं जो इसके रूट हैं जो बने हुए हैं बोल्टेश को जाने के लिए उस एरिया आप देखिए इसके इंटर्नल इसके वर्क कैसे काम करता है यानि ये पैनल तो इसमें चलिए देखते हैं देखिए कोई भी पैनल हो तो उसके अंदर पिक्सल होते हैं पिक्सल जैसा की जानते हैं हम यहीं से स्टार्ट करेंगे ग्लास एरियां के अंदर आप जाएंगे तोह पर पिक्सल होते हैं और एक Pixel चो होता है वह हमारा एक जिसे TFT बोलते हैं Thin Film Transitor उससे design होता है आप उसे MOSFET माल ले क्योंकि उसमें भी source Exchangelys Can jetzt, तो देखिए Pixel है Pixel में MOSFET है बहुत बारिकी से समझें श्वेइल है और श्वे में MOSFET है ऑज पर काम करने के के लिए हमें सप्लाइज देनी पड़ती है मॉस्पेट में तीन लैक्स हैं यानि हमारा सोर्स ड्रेन गेट यह तीनों पर बोल्टेज की आसकता पड़ती है यह हमारा क्लियर हो गया तीन वोल्ट वहां पर हमको चाहिए अब देखिए कोई भी ट्रेंश्टर हो या मॉस्पेट हो तो उसे काम करने के लिए जो बोल्टेज दिये जाते हैं वो बोल्टेज कहीं अलग से आ रहे होते हैं लेकिन यह जो हमारा मॉस्पेट है ट्रेंश्टर voltage यानि एक टाइम के अंतराल दिये जाएंगे क्योंकि आप टी कॉन देखते हैं उसका नाम तो टी कॉन से किलेर हो जाता है ती से मतलब हुआ का टाइम और सी ओ यान कौन मतलब हुआ कंट्रोल तो यहां जो भी मैठेड है इसमें देखिए हर जगे आपको एक टाइम कंट्रोल की सिस्टम के हिसाब से इसे डिजाइन किया गया है क्योंकि आप स्केनिंग को देखेंगे तो वहां भी एक क्लाक डिसाइड के जाता है कि क् क्लाक से भी टाइम का रिलेशन होता है यानि क्लाक से इसपस्ट है कि टाइम और टाइम टोटल को कहा जाता है यानि इस परकार से इसे डिजाइन किया गया है कि हमारी जो इसकेनिंग होती है वो कहां पे कितने बोल्टेज जाएंगे और कहां कहां कैसे कैसे वर्क करेंगे यहां बैसे इसे स्केन किया जाएगा यानि स्केन का मतलब यह हुआ कि यह लाइन में जितने भी पिक्सल होते हैं एक लाइन में इसे बने होते हैं यह होριजिंटल लाइन में ऐसे हैं करते करते जैसे आप 3 wat में देखते होंगे उसमें जो 15,625 जो हमारी लाइन डिसाइड होती है horizontal vertical को पार्ट करके उसी लाइन में हमारी picture shift होते हैं तो सेम यहां पर भी वही है अब यहां पर हम आते हैं कि माल लिजे किसी एक लाइन देखिए यह हुआ यह हम आपको एक सेंपल के तोड़ पर हम बता रहे हैं एक दो तीन लाइन यहां पर है और यह हो गया इसका कालम कालम यानि वर्टिकल हो गया और यह हो गया इसका रो मतलब हो गया होरिजन्टल ठीक अब यहां पर आता है मामला की बोल्टे जो दिये जाएंगे गेट को तो देखे जितने भी लाइन है सबके gate area इधर fix कर दिया जाता है कि इसके side से जाएंगे इस horizontal को काम करने के लिए अब यह vertical में काम करने के लिए तो इसका decide क्या गया यह source PC भी बुला जाता है और टीकॉन भी बोलते हैं तो यहां पर जो भी आ रहा है यह source area क्यों का गया क्योंकि यहां पर इतने भी काम है सारे source जो है इहीं से इसके connect हैं अब देखिए हम यहां से चलते हैं सबसे पहले gate हुआ यानि gate हुआ source हुआ drain हुआ हम source को छोड़ देते हैं आपको तीन बोल्टेज बताये हैं कि यहां पर होने चाहिए source पर drain पर gate पर हम सबसे पहले gate पर सुरू करते हैं जैसे से इधर clear होगा कि कहां पर कितने बोल्टेज आते हैं तो जब इससे बाहर आप टीकॉन पर तो आपको बहुत आसान यह लगेगा कि हमारा मालीज यहां कोई sorting होती है यह हम आगे बताते हैं पहले यहां पर देखें पॉल्टेज देखें यह है गेट अब केट पर क्या है यहां पर एक बोल्टेज होने चाहिए जैसे कि हम बताएं आपको कि तीनों पर दीन बॉल्ट लेकिन यहां पर क्या है आप मेरा मेरा आपकी जो बेस होगी उसकी बेस बाइसिंग बेस नहिंटीव पास्टिफव से डेसाइड की जाती है और गेट पर जो है इसके निगेट आन करने के लिए पोजिटिव अब हम यह एक हो गया यहां पर बीजी अच यहां पर लो यानी लो और यहां पर हाई यहां पे दोनों कंडिशन में बोल्टेज आते हैं, यानि आन कंडिशन में यहां पे अब जब बीजीज आएगा, यानि बीजीज की सप्लाइज जब यहां पे आएगी, तो सारे पिक्सल जो है, आन हो जाएंगे, जितने लाइन में यहां तक बने रहेंगे, उसके बाद यह बोल्टेज गेट का जो हाई लो होता है यानि बोल्टेज गेट यह गेट हुआ न तो यहां पर जो लो है तो लो बोल्टेज का इंडिकेशन है यानि निगेटिव का और यहां पर जो जी एच है यानि हाई गेट की हाई बोल्टेज के लिए तो यहां पर आप जैसे माल आपका BGH हुआ अब BGH में इस कंडिशन में यह भी आन है और यह भी आन है और यह भी आन हो गया अब देखे यहां पर सोर्स बचा है और देन बचा है अब देन पर सप्प्लाई दे जाяगी तो यहां पर देख्ज़़ की इसे BGM की बोल्टेज दी जाएगे यहां पर क्यान की शप्लाई अभ यह जो स्वर्टेज है यानि कामन कामन का मतलब कि जितने भी पिक्सल बने हैं सभी विक्सल को बीकॉम के जो कामन बोल्टेज है वो फिक्स उस जगे पर जाएंगे जहां जहां पर उसके पिक्सल वाले पॉइंट है यहां पर नहीं यहां पर जाएंगे क्योंकि यहां से जो इसका आनाफ होगा तो यह सिधे य यह बोल्टेज फिक्स नहीं किये गये हैं इसको समझने के लिए आपको पहले समझें कि जिसने मालीजी कमारे टीकन हुआ या सोर्च बीविशीपी होः तो वहां पर जो जो बोल्टेज रेंड होते हैं यहां आने के लिए जो इसके basic voltage है वो चार voltage होंगे चार में क्या है BGL होगा BGH होगा और ABDD होगा और उसके बाद भी काम होगा चार supply होगी अब यहां पर देखिए दो supply हमारा यह हो गया BG BGL हो गया यह अब जब BGL यहां पर आएगा तो उस condition में आप हो जाएंगे अब यह जितने पिक्सल यहां पर लगे हैं क्लाइन में यह आप रहेंगे जब इस लाइन पर BGL हमारा आएगा क्योंकि जब गेट पर देखते होंगे तो यह CS आते हैं यानि उसे क्लाइक क्लाइक जो कि सिस्टम क्लाइक होते हैं क्योंकि वहां पर आप का जब देखते होंगे एक बार BGL एक बार BGH आता है तो वह स्केनिंग उसे के हिसाब से होता है कि जब यहां से यहां तक के लाइन जलते हैं तो फिर यहां से चेंज होता है तो उसके बाद जो है फिर यानि इस तरीके से इस तरीके से यह स्केन करता हुआ पूरे स्क्रीन को जितने में स्क्रीन है जितने इंच क्या उसमें स्केनिंग हो होंगे हम और आगे अभी इसके और भी डाइगराम इजी बता कर हम आपको समझाएंगे अब देखिए इस समय क्या है कि जब बीजियल है तो यह सारे पिक्सल आफ हैं अब यहां पर देखिए जो हमारा फाल्ट आता है अभी हम सोर्स पर नहीं चल रहे हैं यहां पर भी डिफ क्रिश्टल है तो क्रिश्टल क्या है कि उसमें जो हमारा यह यह यहां पर जो सिग्नल डेखते होंगे उसमें आर जीली हमारा आउट होता है तो यह जब वहां से च्क्रिश्चल होके रह ठील oh the hr का crystal होता है तो उसमें देखिए यह इस तरीके से इसके indication भी बने होते हैं कि ऐसे पीर के रूप में तो पीर में क्या है कि ऐसे कटेगा ऐसे इस तरीके से ऐसे फिर यहां पर ऐसे होगा फिर ऐसे कटेगा फिर ऐसे होगा कि अब यह आपका यह जो इंडिकेशन है यानि इसका आरियस डियस का सिगनल जो हमारे और जीवी जिसे उसमें बोलते हैं रेड ग्रीन ब्ल्यू जो हमारे सिगनल होते हैं में बेसिक तो वह क्या है कि जब करनुब amaरनि यूब करनुब होते हैं फिक पनको हमारे करें होते हैं यहां पर इसके ग्ल्स एरिया में जाएंगे तो इस तरीके से यह मोव्मेंट करते रहते हैं यानि जितने भी क्रिश्टल उसमें लिक्विट कैस्टल होता है तो उसमें जो प्रैस्टल होते हैं वो हर कलर के होते हैं लेकिन यहां पर जो भी signal आ रहे हमारा चाहें लाल हो हरा हो नीला हो कुछ भी वह उसके according वह हमेशा moment करते हैं और जहां पर जो भी पिक्सल को line मिली है यानि यहां से माली जी हमारा ग्रीन आया या रेट आया तो वो कितने पर्सेंटेज में है तो जहां पर ये डिसाइड करता है कि हमारी जो एरिया है यानि पिक्सल को ग्लो करने का तो अगर यहां पर बंद रहेगा तो उस एरिया में ब्लेक हो जाएगा और जब आन रहेगा तो उस एरिया में ग्लोइंग हो गा तो यह signal जो है उसी लिक्विड में crystal यानि crystal में जो छोटी छोटी तो ते कड होते हैं वो जितने कड यहां पर active होंगे जो signal यहां हमारे motherboard से आ रहा है उतने signal तेजी कर दो होंगे ऊपर की तरफ तो जहां जहां पर पिक्सल आन है इसी के एकार्डिंग यह हमारा जो CS होता है क्लाग पल्स जो आउट होते हैं इसको स्केन कराने के लिए हम इसके आगे थोड़ा सा डाइग्राम चेंज करेंगे फिर बताते हैं